नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है MJT Education में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे बोरिस जॉनसन के रिजाइनेशन के बारे में। यहाँ पर दोस्तों न्यूज़ ये है कि जो यूके के प्राइम मिनिस्टर हैं बोरिस जॉनसन, फाइनली इन्होंने रिजाइनेशन दे दिया है। यहाँ पर दोस्तों इनके खिलाफ लंबे समय से विरोध चल रहे थे, इनके खुद के पार्टी मेंबर्स विरोध कर रहे थे, वो इनकी पॉलिसी से खुश नहीं थे और वो लगातार अपने इस्तीफे देते जा रहे थे। कई सारे एम इनके इस्तीफे दे, दे चुके थे और इनके कई सारे उच्च वर्ग के मिनिस्टर्स वो भी अपने रिजाइनेशन दे चुके थे। तो यहाँ पर जो बोरिस जॉनसन थे वो लंबे समय से मना कर रहे थे, मैं अपना रिजाइनेशन नहीं दूंगा, लेकिन यहाँ पर फाइनली उन्होंने अपना रिजाइनेशन दे दिया है। उन्होंने अपने देश को संबोधित करते हुए कहा कि मैं तब तक सर्व करूंगा जब तक कि कोई नया प्राइम मिनिस्टर यहाँ पर चुनकर नहीं आ जाता है। और उन्होंने कहा कि मुझे अपने अचीवमेंट्स पर गर्व है, मैंने बहुत अच्छा काम यहाँ पर किया है। तो ये उनका कहना है। दोस्तों, अब वीडियो में हम जानेंगे कि जो प्राइम मिनिस्टर थे बोरिस जॉनसन, इनका कार्यकाल किस तरह से रहा, उनके कुछ हाईलाइट्स के बारे में देखेंगे और इसके अलावा हम देखेंगे अगला प्राइम मिनिस्टर कौन हो सकता है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि जो rishi sunak हैं, जो भारतीय मूल के एक व्यक्ति हैं, उन्हें अगला प्राइम मिनिस्टर चुना जा सकता है और ऐसा पहली बार हो सकता है ब्रिटिश इतिहास में कि कोई भारतीय व्यक्ति ब्रिटेन का प्राइम मिनिस्टर बनने जा रहा है। तो यहाँ पर उन्हीं चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लीजिए, जिससे कि आपको हमारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी और इसी तरह की ट्रेंडिंग वीडियोस हम आपके लिए लाते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हुए सबसे पहले हम कुछ हाईलाइट्स के बारे में जानते हैं कि British prime minister Boris Johnson का कार्यकाल किस तरह से रहा है। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने अब रिजाइनेशन दे दिया है। उनके खिलाफ विरोध चल रहे थे लंबे समय से, उनके खुद के पार्टी मेंबर्स, ये कंजर्वेटिव पार्टी से बिलोंग करते हैं जहां के खुद के मेंबर्स इनके खिलाफ विरोध कर रहे थे। अब यहाँ पर दो पार्टीज हमें देखने को मिलती हैं ब्रिटेन के अंदर, दो बड़ी बड़ी पार्टीज़ हैं, सबसे बड़ी है कंजर्वेटिव पार्टी और एक और है लेबर पार्टी। अब कंजर्वेटिव पार्टी जो है वो अभी मेजोरिटी में है। तो दोस्तों, जब 2019 के अंदर चुनाव हुए थे इंग्लैंड के अंदर, तो वहाँ पर थेरेसा मे ने जब रेजिग्नेशन दिया था तो 2019 के अंदर इलेक्शंस करवाए गए, जहाँ पर एक लैंडस्लाइड विक्ट्री दर्ज करी गई बोरिस जॉनसन के द्वारा over foreign minister Jeremy Hunt. तो जेरेमी हंट इनके विरोध में थे, जिनके खिलाफ इन्होंने बहुत बड़ी विक्ट्री दर्ज करी और ऐसा माना जा रहा था कि इनका जो पॉलिटिकल करियर है एज अ प्राइम मिनिस्टर वो काफ़ी ज़्यादा शानदार होने वाला है। लेकिन दोस्तों, केवल तीन साल ये सर्व कर पाए। मैं आपको बता दूँ कि इंग्लैंड यानी कि ब्रिटेन में भी भारत की तरह ही पाँच साल के लिए ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर का कार्यकाल रहता है, लेकिन यहाँ पर केवल तीन साल ही ये अपना कार्यकाल संभाल पाए हैं। तो इससे हम समझ सकते हैं कि इनका जो कार्यकाल है वो पूरी तरह से फ्लॉप रहा। इन्हें कई सारे स्कैंडल्स का सामना करना पड़ा, इन इन्हें विरोध का सामना करना पड़ा और इन्होंने फाइनली अपनी जॉब को क्विट कर दिया है और यहाँ पर उन्होंने रिजाइनेशन दे दिया है। दोस्तों, इसके अलावा जब ये प्राइम मिनिस्टर बने थे, इन्होंने अपनी पोस्ट संभाली थी, तब यूरोपियन यूनियन से बाहर होने की बात चल रही थी ब्रिटेन की। तो उस समय पर इन्होंने वादा किया था कि हम उससे बाहर होंगे और जनवरी इकतीस दो हज़ार बीस को इन्होंने अपने देश में रेफरेंडम करवाया। अब रेफरेंडम क्या होता है, तो रेफरेंडम में बेसिकली जनता वोट करती है, हाँ या ना में वोट किया जाता है। यहाँ पर ये पूछा गया था कि क्या हम यूरोपियन यूनियन में रहें या उससे बाहर हो जाएं, तो यहाँ पर बाहर होने के लिए वोट करे गए होंगे, इसीलिए फाइनली यूके यूरोपियन यूनियन से बाहर हो गया था।
इसके बाद दोस्तों आया कोरोना वायरस, जिसमें हमें देखने को मिला कि जो प्राइम मिनिस्टर थे वो खुद ही इन्फेक्ट हो गए थे, उन्हें कोरोना पॉजिटिव पाया गया, जिसके कारण से उन्हें कुछ समय आईसीयू में भी अपना बिताना पड़ा। इसके बाद दोस्तों जब कोरोना वायरस के खिलाफ एक्शन लेने की बात आई तो यहाँ पर बताया गया, इनके खुद के पार्टी मेंबर्स के द्वारा कहा गया कि इन्होंने बहुत ही स्लो यहाँ पर रिएक्ट किया है, इन्होंने काफ़ी देर हो गई है, इसके बाद इन्होंने यहाँ पर लॉकडाउन की घोषणा करी है। जैसा कि हमने भारत में देखा था कि जब कोरोना वायरस एंटर हुआ था कुछ ही केसेस यहाँ पर हुए थे, लेकिन तुरंत ही भारत के अंदर लॉकडाउन की घोषणा कर दी थी। लेकिन ब्रिटेन में हमें लॉकडाउन काफ़ी देर बाद देखने को मिला, जब कोरोना पूरी तरह से फैल गया था तब वहाँ पर लॉकडाउन देखने को मिला था। इसके अलावा कई स्टेजेस पर ऐसा भी कहा गया कि ये पार्लियामेंट के साथ में रिस्पॉन्सिबल नहीं है, इन्होंने पार्लियामेंट के खिलाफ गए हैं और पार्लियामेंट के साथ में इन्होंने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं निभाई है। इसके अलावा दोस्तों इन पर और भी कई सारे चार्जेस लगाए गए। ऐसा बताया गया कि जब कोरोना में लॉकडाउन चल रहा था, पूरे देश में लोग निकल नहीं पा रहे थे, अपने साथियों से, अपने रिश्तेदारों से मिल नहीं पा रहे थे और लोगों की डेथ होती जा रही थी, ऐसा समय था। और उस समय पर इनके जो डॉनिंग स्ट्रीट फ्लैट है वहाँ पर पार्टियाँ चल रही थी। बताया गया कि इनका जो डॉनिंग स्ट्रीट है वहाँ पर पार्टीज चल रही थी, इलीगली पार्टीज़ कर रहे थे और कई सारे यहाँ पर इनके और सीनियर मेंबर्स भी थे। और इतने भयंकर जब लॉकडाउन लग रहा था, कोरोना वायरस फैल रहा था, तब ये अपने घर के अंदर पार्टीज कर रहे थे। इस तरह के इनके ऊपर चार्जेस लगाए गए। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर जॉनसन ने खुद अनाउंस किया कि उनके द्वारा कुछ नियमों को तोड़ा गया था, जिसके कारण से पुलिस ने उन पर फाइन लगाया है, उनके खिलाफ एक्शंस लिए हैं। तो ऐसा पहली बार हुआ था ब्रिटेन के इतिहास में कि कोई सिटिंग प्राइम मिनिस्टर है और उसके खिलाफ पुलिस के द्वारा चार्जेस लगाए जा रहे हैं। इस तरह का इनका कार्यकाल हमें देखने को मिला। इसके अलावा दोस्तों इन्होंने अपने पार्लियामेंट को, अपने एमपीज़ को एश्योरेंस भी दिया कि मैंने कोई मिसलीडिंग नहीं करी है, पार्लियामेंट के साथ में मैं रिस्पॉन्सिबल रहा हूँ और यहाँ पर इस तरह की बात उन्होंने की। इसके अलावा दोस्तों हमें देखने को मिला कुछ और केसेस, जैसे कि पार्टी गेट स्कैंडल, और इसके अलावा इन्होंने एक अपने क्लोज एमपी थे जिनका नाम था ओवन पैटरसन, इनके खिलाफ इलीगल लॉबिंग का केस था, तो इन्होंने उसको बचाने का प्रयास किया, इलीगली उसे बचाने का प्रयास किया, उसके पॉलिटिकल करियर को सेव करने का प्रयास किया। इसके अलावा दोस्तों हमें देखने को मिला नो कॉन्फिडेंस मोशन, इनकी खुद ही के पार्टी के अंदर नो कॉन्फिडेंस कॉन्फिडेंस मोशन इनके खिलाफ यहाँ पर लाया गया। वैसे होता क्या है कि भारत के अंदर जब नो कॉन्फिडेंस मोशन आया जाता है तो वो पार्लियामेंट के अंदर लाया जाता है, लोकसभा के अंदर, लेकिन ब्रिटेन में ऐसा प्रावधान है कि जो नो कॉन्फिडेंस मोशन होता है वो उसी पार्टी के अंदर लाया जाता है। दोस्तों इसके अलावा 5 जुलाई के दिन हमें देखने को मिला यहाँ पर दो सीनियर मिनिस्टर्स के द्वारा अपने रेजिग्नेशन दे दिए गए। यहाँ पर फाइनेंस मिनिस्टर rishi sunak, जिन्हें चांसलर ऑफ द एक्सचेकर कहा जाता है इंग्लैंड के अंदर, लेकिन भारत में फाइनेंस मिनिस्टर होता है, तो उनके द्वारा अपना इस्तीफा दे दिया गया। इसके अलावा हेल्थ सेक्रेटरी sajid javid, उनके द्वारा अपना इस्तीफा दे दिया गया। दोस्तों इसके बाद और भी कई सारे मिनिस्टर्स एक के बाद एक अपना रेजिग्नेशन देने लगे और लगभग यहाँ पर मैं आपको एक अप्रॉक्सीमेटली भी बताऊँ तो तीस मिनिस्टर्स के द्वारा अपने रेजिग्नेशन दे दिए गए थे।
तो ऐसी स्थिति के अंदर फाइनली जो प्राइम मिनिस्टर थे बोरिस जॉनसन, उनके द्वारा भी अनाउंसमेंट कर दिया गया और उन्होंने अपना रिजाइनेशन दे दिया। तो इस तरह का ये केस हमको देखने को मिला है, पूरी की पूरी सिचुएशंस हमें इंग्लैंड में इस तरह की देखने को मिल रही है। अब मैं आपको बताऊँ rishi sunak कौन है, जिन्हें बताया जा रहा है कि ये ये प्रबल दावेदार हैं ब्रिटिश के, ब्रिटेन के यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर बनने के। तो जो rishi sunak हैं ये भारतीय मूल के व्यक्ति हैं और इन्हें चांसलर ऑफ द एक्सचेकर की पोस्ट पर रखा गया था ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर के द्वारा। फरवरी 2020 में इन्हें अपॉइंट किया गया था और ब्रिटेन के अंदर ये काफ़ी ज़्यादा फेमस हैं, सबसे बड़े दावेदार यही माने जा रहे हैं। इन्होंने कई सारे ऐसे काम भी किए थे अपने कार्यकाल के दौरान as a finance minister of Britain, क्योंकि जनता इनको पसंद करती है। इन्होंने बिलियंस ऑफ पाउंड्स के प्रोजेक्ट्स यहाँ पर निकाले थे जब लॉकडाउन लगा था, कोरोना वायरस था, तो उनके खिलाफ बिजनेसेस को सहायता करने के लिए, वर्कर्स को सहायता करने के लिए इनके द्वारा कई सारे प्रोजेक्ट्स लाए गए थे। तो जिसके कारण से ऐसा माना जा रहा है कि अगले जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो बनने वाले हैं rishi sunak, और ऐसा पहली बार हो सकता है भारत के इतिहास में, ब्रिटेन के इतिहास में कि कोई भारतीय मूल का व्यक्ति ब्रिटेन का प्राइम मिनिस्टर बन सकता है। तो अभी हमें ऐसी चीज़ें ब्रिटेन की पॉलिटिकल क्राइसिस के अंदर देखने को मिल रही हैं। अब देखते हैं हो सकता है ये प्राइम मिनिस्टर बनते हैं या नहीं, वो तो समय के साथ हमें पता चल ही जाएगा। तो ये सारी की सारी जो चीज़ें थी वो थी ब्रिटेन प्राइम मिनिस्टर के रिजाइनेशन के बारे में, लेकिन हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इनमें से कुछ भी चीज़ इंपॉर्टेंट नहीं थी। अब जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ कि इंग्लैंड, यूके और ब्रिटेन, इनमें डिफरेंस क्या है। दोस्तों कई सारे लोग इनको एक समझते हैं, उन्हें पता नहीं रहता है कि इनमें डिफरेंसेस भी हैं। तो इनमें कई सारे डिफरेंस हैं। दोस्तों मैं सबसे पहले आपको बताऊँ तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे तीन कंट्रीज़ आपको दिख रही हैं, एक है स्कॉटलैंड, एक है इंग्लैंड और एक है वेल्स। अब इंग्लैंड तो सेपरेट कंट्री है, हमें ये दिख रहा है, अब इसको तो हम सेपरेट कंट्री कहेंगे। लेकिन दोस्तों इसके अलावा यदि हम स्कॉटलैंड, वेल्स और इंग्लैंड इन तीनों को मिला देते हैं, मतलब इस तरह का जो हम तीनों को मिला दें तो ये बन जाता है ग्रेट ब्रिटेन, तो ये ब्रिटेन कहलाता है। इसके अलावा दोस्तों यदि हमें यूनाइटेड किंगडम की बात करनी है तो इन तीनों के साथ साथ में हमें नॉर्दर्न आयरलैंड को भी शामिल करना होगा। तो ये जो पूरा का पूरा पार्ट है जिसमें इंग्लैंड, वेल्स, स्कॉटलैंड और नॉर्दर्न आयरलैंड, ये तीनों के तीनों, ये चारों मतलब तीन और ये नॉर्दर्न आयरलैंड का पार्ट, ये मिलकर बनाते हैं यूनाइटेड किंगडम, जिसको हम यूके कहते हैं। तो यहाँ पर आप ध्यान रख सकते हैं इंग्लैंड तो अलग कंट्री है ही, इसके अलावा इनको अगर मिला देते हैं तीनों को तो ये बन जाता है ब्रिटेन। और इसके अलावा दोस्तों यदि हमें यूके की बात करनी है तो इन सबको मिलाना होगा जिसमें नॉर्दर्न आयरलैंड का भी पार्ट शामिल होगा, तो वो कहलाएगा यूनाइटेड किंगडम। और इसके अलावा आयरलैंड का जो कंट्री है वो बिल्कुल अलग ही है। इन सभी को अगर साथ में मिला दें तो ये पूरे के पूरे कहलाते हैं ब्रिटिश आइसेल्स, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं तो जो आपको ध्यान रखनी है और ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, थोड़ा और बेहतर देख पाएंगे। स्कॉटलैंड, इंग्लैंड, वेल्स ये पूरा मिलकर बन जाता है क्या, ग्रेट ब्रिटेन। और यहाँ पर ये पूरा मिलकर जहाँ पर नॉर्थ, नॉर्दर्न आयरलैंड का पार्ट होता है वो मिल जाता है, तो वो बन जाता है यूनाइटेड किंगडम। तो ये सारी की सारी चीज़ें हैं। तो उम्मीद है वीडियो आप समझ पाए होंगे दोस्तों।
आप काफ़ी ज़्यादा नॉलेज यहाँ से गेन कर पाए होंगे। यदि आपने अभी तक इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको हमारी वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट मिलेंगे, फ्री पीडीएफ्स मिल जाएंगे और फ्री में क्विजेज मिलेंगे, जिससे आप अपनी नॉलेज को टेस्ट कर पाएंगे। इसके अलावा ग्रुप डी के बैचेस स्टार्ट हुए हैं, जहाँ पर आपको जीएस और साइंस के साथ साथ करंट अफेयर्स भी पढ़ाए जाएंगे मात्र तीन सौ निन्यानवे रुपये में। तो यदि आप इनको ज्वाइन करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, क्योंकि जो रेट है ये कभी भी बढ़ सकती है। और इसके अलावा यहाँ पर आपको टॉपिक वाइज क्लासेस मिलेंगी, डिटेल्ड पीडीएफ मिलेंगे और प्रैक्टिस सेट भी मिलेंगे, जिससे आप अपनी प्रैक्टिस कर पाएंगे। साथ में आपको यहाँ पर स्ट्रेटजी भी बताई जाएगी, जिससे आप अपनी तैयारी को और बेहतर बना पाएंगे। इसके अलावा यदि आप हमारे इस ऐप को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं by searching MJT current affairs and GK app. यहाँ पर आपको ये सारी सारी चीज़ें मिल जाती हैं, जहाँ पर आपको फ्री पीडीएफ्स मिलते हैं, फ्री वीडियोस मिलती हैं, फ्री क्विजेज मिलती हैं, मॉक टेस्ट भी मिलते हैं। तो ये सारी चीज़ों का फ़ायदा आप उठा सकते हैं। हमारे ऐप को डाउनलोड करके आप जाइए प्ले स्टोर पर सर्च कीजिए और इसको डाउनलोड कीजिए। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। यदि अभी तक आपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर दीजिए, और यदि वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।